दोस्तों महाइशी रसी में आजम बनाएगें बहुती कम तिल में बननेवाली और बहुत एतना बर नना चाहेंगे और टेस्ट बड़ कि बच्ची और बढ़े आपसे बार-बर बनाने की दिमांड करेंगे से स्टॉबह सब आप पूरी तरीके से निकल जाएगा और इसके साथ बनाएंगे महीनों तक चलने वाली ये बहुत ही टेस्टी चटनी वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले जैश्री किष्णा दोस्तों मैं कलत नमाशरी अपने चैनल हाशी रसे में मैथी की शांदा रसीपी बनाने के लिए मैंने एक दम अच्छे से साफ करी हुई 200 ग्राम जितनी मैथी ली है जिसे चोटे चोटा काट लिया है प्रांट मैथी की करवाट की वज़े से बच्चे और कही बड़े भी मैथी खाना पसंद नहीं करते तो उसके लिए आप क्या थोड़ी सी तो रहेगी क्योंकि वह उसका प्रापर टेस्ट है और से चोटा सा प्रोसेस आपकी मैथी को बच्ची और बड़े दौनों का फेवरेट बना देगा उसके बाद ले लिए एक स्टेनर और उसमें हम यह मैथी लादेंगे अब यह जो मैथी है यह काफी कम कड़ बच्ची और बड़े दौन और आम से खा सकते हैं उसके बाद गैस ऑन करी उसके पर कुकिंग आयल रखा उसमें डाला एक टी स्पून जितना कुकिंग आपको बहुत ज़दा आइल नहीं लेना है बिल्कुल थोड़ा सा वन फो टी स्पून जितनी राई वन फो टी स्पू बस कप आप सेट कर लें आप जो भी कप यूज करें यह गई थोड़ी से मिर्चे बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी और टेस्ट के हिसाब से नमक नमक भी थोड़ा सा कम लगेगा और जैसे यह अच्छे से गरम हमने जो मैथी कट करके रखी ती ना अब उसे डाल देते हैं और जितने मैथी में मैंने लिया एक कप जितनी सूजी है आपके पास नॉर्मल सूजी हो या मोटी सूजी हो इससे फरक नहीं है पस आपको उसे मिक्सी में जरूर चलाना होगा तब यह आपकी जो रेसिपी बनेगी ना वह प्रॉपर बनेगी और यह देखिए हलकी सी मैने इस अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा गीला है तो आप थोड़ी से सूजी बढ़ा सकते हैं क्योंकि काई बार होता है दस मिट के लिए एक साइट से रख दें जिससे सैट भी हो जाएगी और थोड़ी सी ठंडी भी हो जाएगी और इसी बीच हम बनाएंगे बहुत ही बढ़िया महीनों चलने वाली सूखी चटनी तो उसके लिए गैस ऑन करी उसके ओपर एक पैन रख दिया है और पैन में हम डा जालेंगे दस बारे कल्यों लहसुन की फ्रांट्स यह जो चटनी बनती है ना बहुत ही टेस्टी बनती है और इसे इस पेशल बात है कि आप महीनों रखकर खा सकते हैं यह खराब भी नहीं होती है और जैसे लहसुन ब्राउन में उसके अंदर हम डालेंगे दो टिबल स्प अधे चोटा-चोटा कट लिया है जिस तर में भूनने में आसानी रहेगी तो बस इसे भी बून लेते हैं और उसके बाद लिए थोड़े से करी पते उसके साथ थोड़े सा धनिया और थोड़े सा पोधिना भी ले लिया आपके पास जो भी आप उसी से चटनी को बना सकते कि अच्छी मिर्चे अच्छी के विम्यार देले के लगा लीकाइक यह लाल मिर्चे I का विम्यार है जो कि अच्छी कर लेडे जएंगे अर वागी तोड़ा कच्छा पन दूर हो जाएगा और सब चीजें जब बढ़ असी बुन गए तोड़ी से ठंडी होगा पीसना पूसके लिए एक मिक्सी का जाल ले लिए ऋपना गाला हैं तेस के हिसाब से नमक और उसके बार डालें दो टी स्पून जितनी कश्मीरी लाल मिर्चे इससे बहुत ही शांदार कलर आएगा और फ्रांस इसमें हम नीबू या अमचूर पाउडर नहीं डालेंगे यह मैंने लिया है हाफ टी स्पून जितना साटरी टाटरी या नीबू कसा तापी से जिस भी नाम से जानते हैं और यह बहुत ही खट्टा होता है और इससे जो टेस्ट मिलेगा ना वह बहुत ही बढ़ी है मिलेगा और खराब होने के जो चांसे जहें बिल्कुल कतम हो जाएं उनके साथ सर्व की जिए बहुत ही बढ़ी हा लगता है और सूजी की कोई भी रेसिपी आप बना रहे हैं ना सबके साथ बढ़ी हा टेस करती है और इसी बीच हमारी यह जो सूजी रहे हुई थोड़ी से ठंडी हो गई है और बढ़ी हासी सैट भी हो गई है तो चलिए कि अब बढ़ी है तो अब बारी है इससे पराण्ठे बनाने की तो उसके लिए जिसे आम नॉर्मली पराण्थे बना लेजे थोड़े बड़े से पीड़े बना लीजे और एक पीड़ा लेते जाए और सूखे आठे में गोट कर लेए आप चाहे तो मैंदा में कर सकते आए कोई आपको एफर्ड लगाने की ज़रूरत नहीं है और आप चाहिए तो इसी तरीके से सेख सकते हैं बहुत ही टेस्टी लेगा लेकिन अगर चाहिए थोड़ा सा और टेस्ट बनाना तो आप क्या किजिए थोड़ा सा कुकिंग वाल इस तरीके से लगा लीजे और उसके होती बढ़िया टेस्ट करेंगी अगर आप यह मैथी वाले परांठी नहीं बनाने हैं सादा परांठी बनाने हैं उसके साथ भी एकस्परिमेंट कर सकते हैं तो उसके बाद हम इसकोई में परांठी बनाएंगे तो साइडों को इस तरीके से एक दूसरी के उपर फोल्ड कर बनाने में आपको बहुत जदा महनत नहीं लगेगी पर आपको जो टेस्ट मेलेगा ना वह बहुत ही बढ़िया मिलेगा तो एक और बना लेते हैं तो उसके लिए मैंने फिर से अटा लिया अच्छे से उसे बेल लिया तोला सा कुकिंग अल लगाया मसाला लगाया फिर सम बना लेंगे अगर आप चाहते हैं कि आप पहले लगा कर लग दें तो आपका काम और भी जदा असान हो जएगा और यह लिए दूसरा परांटा भी तयार है तो अब पार यह सेखने की सेखने के लिए गया सोन करी तबा रखा और तब को कर लिया पहले थोड़ा सा ग्रीज जिससे बड़ी आसा सिख जाएगा और उसके बाद परांटा प्लेस कर दिया जैसे ही ड्राइव हुआ टर्न कर देते हैं इन परांटा को बनाना बहुत ही आसान है और परांटा सीखने में बहुत ही कम समय लगता है क्योंकि आपने जो सूजी लिया है और डेडी वो तैयार क्याै क्योंकि उस्से पहले ही अच्छे से उबाल लिया था स具ं देझा हमान चाहिए एक निट मैं आपका परांठा तैयार हो जाएगा हलका हल्का सा फूल जाएगा लेकिन और ही मैं नौ related की दिपने सिर्दने के गुबारे की तरह पहलेगा यह गुबारे की तेरह नई अगर एक बार आपने बना लिया ना तो आपको इतने पसंद आएंगे कि जब भी मार्केट में मैंति आती है ना तो आप हार बार इस ते को ट्रू ट्राइए करेंगे तो चलिए दूसरे पराठा भी सेक लिया और यह देखें यह भी बढ़िया सा सिक्कर तैयार है इन्हें सेकने में भी प्राठा ओयल बहुत ही कम लगता है एकदम कम ओयल में सिक्कर तैयार हो जाते हैं क्योंकि सूजी ऐल को काफी कम एक्जॉप करती है तो यह लीजे हमारा द सूजी से बनाएं तो आप यह मान कर चलिए कई बार होता है जब पराठे काते हैं ठंडे तो गले में रुकते हैं वह कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और इस चेटनी के साथ तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा और इस चेटनी को आप सूजी की कोई भी रैसिपी कटलेट हैं मेदू बढ़ा है या पकोड़े हैं सबके साथ बढ़िया टेस्ट करते हैं इडली के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं तो यह लीजे फ्रेंट्स आप लोगों को यह रसीपी बहुत पसंद आयोगी इसलिए प्यारी-प्यार से कमेंड जरूर करें और व